सो ट्रेडर्स, आज हम ट्रेड करने वाले हैं long straddle के अंदर। यहाँ पर हम लेंगे 500 क्वांटिटी एंड इसको भी हम लेंगे 500 क्वांटिटी। काफ़ी लोग बोल रहे थे कि long straddle कैसे करना है, long straddle कब करना है, तो long straddle फाइनली हमने यहाँ पर ट्रेड लिया हुआ है। मुझे ऐसा लगता है कि 39,400 के आसपास मार्केट चल रहा है, यहाँ से एक अच्छी मोमेंटम आ सकती है वन साइड और प्रोबेबिलिटी is very high कि वो रिट्रेसमेंट कर देगा। तो अगर 200-300 पॉइंट का ये वन साइड मोमेंटम करता है आज के दिन पे, तो वेरी हाई प्रोबेबिलिटी कि हमको यहाँ पर विदाउट एडजस्टमेंट लाइक हम लोग यहाँ पर एक अच्छा पैसा कमा लेंगे। ऑलमोस्ट 300-600 के आसपास चल रहा है। थोड़ी सी वीडियो बड़ी बनेगी, मैंने मॉर्निंग में जानबूझ के लिया हुआ है क्योंकि यहाँ से मोमेंटम बहुत फास्ट आती है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग, देखो आफ्टरनून के बाद अगर हम लोग इस ट्रेड को लेते तो प्रोबेबिलिटी ऑफ लूजिंग बहुत ज़्यादा होता। मॉर्निंग मॉर्निंग में ट्रेड लिया हुआ है तो यहाँ से वन साइड मूव आने के चांसेस आर वेरी ब्राइट, तो इसलिए हमने long straddle आज ट्रेड किया हुआ है। लेट्स सी, वेट करते हैं ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ और कोई लिमिट कितनी है क्या है सब मैं अनफोल्ड करते जाऊँगा। थोड़ा मोमेंटम करने दो, सब आपको स्टेप बाय स्टेप, थोड़ी सी वीडियो बड़ी बन सकती है बट एंड तक देखिएगा ताकि आपको क्लैरिटी आए कि long straddle के अंदर कैसे काम करना है, कब करना है, कहाँ निकलना है, कितना लॉस लेना है, कितना मैक्सिमम प्रॉफिट हम ट्राई कर सकते हैं इसमें से निकालने के लिए। ऑलराइट, दोनों का जस्ट प्रीमियम खाया जा रहा है, सो फार मोमेंटम नहीं आई है। देखो long straddle के अंदर ऐसी सिचुएशन आती है तो इसको आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। ये तभी ही आप इसमें से पैसा कमा सकते हो जब मार्केट एक अच्छे वन डायरेक्शन में जाए। ओके, तो आज क्या हुआ है, मार्केट ने जैसे ओपनिंग की है एक अच्छे सपोर्ट लेवल्स पे आया हुआ है और ट्राई कर रहा है पूरी तरीके से ऊपर खींचने के लिए। तो इसलिए मैंने क्या किया, 39,000 जब हमने ट्रेड लिया, ट्रेड कब लिया हमने, 937 के आसपास ट्रेड लिया हुआ है। तो जब मार्केट 400 को क्रॉस करके ऊपर जा रहा था ये लेवल्स के आसपास, देखिए समवेयर अराउंड यहाँ, तो अगर आप यहाँ पर भी देखते हो तो ये 450 के ऊपर है। तो probability of going up retracement, एक अच्छा अप मूव वॉज वेरी हाई, तो इसलिए हमने 500 का नहीं, इसलिए हमने 400 का long straddle किया हुआ है। उसमें क्या होगा, कॉल का प्रीमियम हाई रहता है, अगर मोमेंटम आती है तो पुट जल्दी जीरो नहीं होगा, कॉल जल्दी ऊपर आ जाएगा। तो इसलिए हमने यहाँ पर 39,400 का कॉल लिया हुआ है, बट अनफॉर्चुनेटली वो इतना ज़्यादा खास मोमेंटम नहीं कर रहा है, साइडवेज हो चुका है यहाँ पर, और प्रीमियम जो पुट का है वो बहुत जल्दी यहाँ पर गिरते जा रहे हैं, इसलिए आप यहाँ पर टेन थाउजेंड के आसपास लॉस देख रहे हो। ठीक है, दैट्स ओके, कोई बात नहीं। अपने अपना सेट है कि अपने को कितना लॉस लेना है, क्या करना है, क्या मैं इसके बाद एडजस्टमेंट करूंगा। एडजस्टमेंट तब किया जाता है जब मोमेंटम आती है। ऐसा नहीं कि बस आपके प्रीमियम कम होते जा रहे हैं और आप फिर इसको एवरेज करते जाओ। डूबते हुए नैया को कभी भी आपको हाथ डाल के बचाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। हाँ, अगर समझ लो वो ऊपर आने की कोशिश करता है, लेट्स से अब मेरा टेन थाउजेंड लॉस चल रहा है, एक मोमेंटम आ गया और वहाँ से मेरा फिर दो से तीन हज़ार लॉस चल रहा है, बाकी बाकी पूरा का पूरा कवर हो गया, तो वहाँ पर आप सोच सकते हो कि हाँ बस पोटेंशियल आ चुका है, मोमेंटम आ चुका है, तब आपको फिर एक्ट करना चाहिए। तब आप बोल सकते हो कि चलो मैं यहाँ पर और three hundred, two hundred, five hundred, six hundred whatsoever quantity जिस हिसाब से मेरा प्लान है वो मुझे ऐड करना चाहिए। रेस्ट टेन थाउजेंड हो गया, टेन थाउजेंड का ट्वेल्व थाउजेंड हो गया, ट्वेल्व थाउजेंड का फिफ्टीन थाउजेंड हो गया, लॉस बढ़ते जा रहा है और उसको मैं एवरेज करते जाऊं, गलत डिसीजन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो वेट करते हैं, ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड के आसपास लॉस चल रहा है। स्टे ट्यून्ड ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूं। सो ट्रेडर्स देखिए, फाइनली एक अच्छी मोमेंटम आई है एंड हम टेन थाउजेंड माइनस से सेवन थाउजेंड प्लस में आ चुके हैं। तो यही फ़ायदा होता है एकदम मॉर्निंग मॉर्निंग में ट्रेड लेने का। तो वेट करेंगे हम लोग, अभी भी ऐसा डायरेक्टली एग्जिट नहीं करेंगे। ऑलमोस्ट नाइन थाउजेंड, इलेवन थाउजेंड, थर्टीन थाउजेंड के आसपास प्रॉफिट चल रहा है एडजस्टमेंट के बिना। थोड़ा सा वेट किया हमने, पेशेंस रखा। इशू इसी सेटअप के अंदर इशू क्या होता है कि हम लॉसेस देखना स्टार्ट करते हैं तो दिक्कत हो जाती है कि अब क्या करें, टेन थाउजेंड के आसपास लॉस चल रहा है, उसको एवरेज करो, उसको एवरेज करो। एवरेज कभी भी नहीं करना चाहिए। अगर देखो अभी यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, देखो यहाँ पर ये लेवल्स के आसपास भी still I was facing ten thousand के आसपास लॉस। डायरेक्टली यहाँ पर देखो बड़ा मोमेंटम आया, ऑलमोस्ट हंड्रेड पॉइंट का मोमेंटम, वन फिफ्टी पॉइंट का मोमेंटम आया, तो हम लोग यहाँ पर लाइक कन्वर्ट हो गए, ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड के आसपास अपना यहाँ पर प्रॉफिट चल रहा है। तो अगर यहाँ पर थोड़ा मौका मिलता तो शायद मैं बाय करता, जैसे मैंने आपको बताया कि दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार के आसपास माइनस थोड़ा मतलब मेरा कवरी करना स्टार्ट कर दिया उसने, तो हम लोग को ऐड करना चाहिए। अभी यहाँ पर ये लेवल्स के ऊपर थोड़े से प्रीमियम थोड़े से महंगे हो गए, थोड़ा रिट्रेसमेंट करने दो, हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार तक प्रॉफिट करने दो, इसको नीचे आने दो, फिर इसको हम लोग ट्राई करेंगे एवरेज करने के लिए। ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड के आसपास प्रॉफिट चल रहा है, वेट करेंगे और कुछ एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती LONG STRADDLE के अंदर। मोमेंटम आया, उसका आपको फ़ायदा उठाना है। वन साइड बड़ा लाइक प्लान जो होता है LONG STRADDLE में बड़ा पैसा कमाने का, वो किस दिन पे होता है, बजट वाला दिन हो गया या कोई बड़ा इवेंट आने वाला है, उस दिन पे आपको प्लान करना चाहिए। नॉर्मल डेज के अंदर जैसे आपको, जैसे अभी मैंने फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड क्वान्टिटी ली हुई है, तो उस पर अगर आपको एक अच्छा रिटर्न देता है फिफ्टीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास देता है, तो आपको एग्जिट करके निकल जाना चाहिए। ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल्स का एक्सपेक्टेशन कि हाँ वो चलते ही जाएगा, चलते ही जाएगा, चलते ही जाएगा, वैसा सोच नहीं रखना चाहिए। इट्स अ नॉर्मल डे, तो वेट करते हैं, सिक्स थाउजेंड के आसपास प्रॉफिट चल रहा है, मैं आपको अपडेट करता हूँ। सो ट्रेडर्स ऑलमोस्ट फोर्टीन फिफ्टीन अभी सेवनटीन थाउजेंड का भी प्रॉफिट बता रहा था यहाँ पर। सिंपली एक ही ऑर्डर डाला हुआ है मैंने और ज़्यादा क्वांटिटी बाय नहीं किया। ज़्यादा क्वांटिटी बाय क्यों नहीं किया? क्योंकि मार्केट कहीं ना कहीं देखो निफ्टी फ्लैट दिख रहा है मुझे, तो हो सकता है जो मेरी थिंकिंग है कि मार्केट यहाँ से एक अच्छा खासा one side move up side दे सकता है, तो वो गलत साबित हो, तो उस चक्कर में हो सकता है कि मेरा और ज़्यादा लॉस हो जाए। तो इसलिए मैंने क्वांटिटी को उतना ही रखा हुआ है, ज़्यादा नहीं रखा हुआ है। हाँ ऑब्वियसली मुझे यहाँ पर चांस मिला था, अभी वो नीचे भी आया हुआ था, यहाँ पर नीचे आया हुआ था तो मेरा ऑलमोस्ट दो तीन हज़ार के आसपास लॉस चल रहा था, तो मैं वहाँ पर चाहे तो मैं क्वांटिटी डबल कर सकता था और मेरा प्रॉफिट बीस पच्चीस हज़ार के आसपास दिखता हो। बट फिर भी देखो प्रॉफिट के लिए कभी भी प्लान नहीं करना चाहिए, आपकी तैयारी होनी चाहिए लॉस की। अगर गलत साबित होते हैं तो क्या, ठीक है, तो उसकी हमेशा तैयारी होनी चाहिए। हमेशा सिर्फ प्रॉफिट प्रॉफिट के बारे में नहीं सोचना चाहिए कि प्रॉफिट अभी पंद्रह हज़ार चल रहा है तो क्या मैं खुश नहीं हूँ, क्या मुझे दुख हो रहा है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं खुश हूँ। तो जब लॉस होता है तब की दिक्कत होती है, तब का प्लानिंग करना चाहिए। अगर वो थिंकिंग गलत साबित होती तो नीचे आ जाता, तो अगर समझो लेट से वो नीचे आ जाता, यहाँ से वो और नीचे आ जाता तो मुझे लॉस हो रहा होता, पंद्रह अठारह हज़ार के आसपास लॉस हो रहा होता, राइट। और अगर क्वांटिटी बढ़ा देता तो शायद बीस हज़ार के आसपास लॉस होता। तो इसलिए हमेशा लॉस का प्लानिंग पहले करना चाहिए। और निफ्टी कुछ खास मोमेंटम नहीं कर रहा है तो बैंक निफ्टी तो उसी का चट्टा बट्टा है, तो वो साथ में वैसा ही रिएक्ट कर सकता है। तो इसलिए मैं यहाँ पर कुछ ज़्यादा बड़ा टारगेट भी प्लान नहीं कर रहा हूँ। मेरा प्लान लगभग ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास है जो है फ्रेंकली वहाँ पर दिखेगा। एडजस्टमेंट की ज़रूरत पड़ नहीं रही है, जस्ट मैंने कॉल और पुट दोनों बाय किया है। व्यू पॉइंट मॉर्निंग का क्लियर था, नीचे बॉटम सपोर्ट पे खड़ा हुआ, वहाँ से market one side up side दिखा सकता है, plain and simple. Okay, nine thousand के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। स्टे ट्यून ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ। एडजस्टमेंट कब करनी पड़ती है? जब एक्सट्रीम आपका व्यू पॉइंट गलत हो जाए long straddle के अंदर, मार्केट साइडवेज हो जाए, बट ऐसा तो कुछ है ही नहीं। दस हज़ार के आसपास पहले मैक्सिमम उसने लॉस दिखाया, वहीं से डायरेक्टली मोमेंटम आई, जो थिंकिंग थी कि अपसाइड आ सकता है वो अपसाइड आया, रिट्रेसमेंट किया, अगेन वो अपसाइड। तो यहाँ पर सिर्फ दिक्कत ये है कि ये लेवल्स के आसपास मैं देख रहा हूँ कि एक रेजिस्टेंस है। अब यहाँ पर वो कैसे बिहेव करता है वो डिपेंड करता है कि आज मैं पैसा कमाऊंगा या नहीं। अगर इसको ब्रेक करते हुए ऊपर की तरफ जाता है, ये लेवल्स के आसपास आ जाता है, तो आराम से twenty five to thirty thousand हम लोग को यहाँ पर दिखेगा प्रॉफिट। अगर नहीं, वहाँ से रिट्रेसमेंट करता है, फिर ये नीचे की तरफ आ जाएगा, तो फिर हम लोग अब ये बाइंग वाला है, इसको हम एडजस्टमेंट करेंगे शॉर्टिंग के साथ। कैसे करेंगे वो मैं आपको अपडेट करता हूँ। अभी एज ऑफ now तो ज़रूरत नहीं है कुछ भी अपने को एडजस्टमेंट करने की, चल रहा है ये।
मोमेंटम भी कर रहा है, हमारे हिसाब से चल रहा है। अगर नहीं चलता है, नीचे आ जाता है, लॉसेस होने स्टार्ट होते हैं, तब एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। एडजस्टमेंट करेंगे हम थ्रू शॉर्टिंग, बाइंग वाला तो हो गया अपना, यहाँ पर शॉर्टिंग के थ्रू एडजस्टमेंट करेंगे। कैसे एडजस्टमेंट करेंगे वो मैं आपको अपडेट करता हूँ। नाइन थाउजेंड के आसपास, टेन थाउजेंड के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। स्टे ट्यून्ड ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ। ट्रेडर्स ऑलमोस्ट देखो thirty six hundred, thirty eight hundred के आसपास मार्केट यहाँ पर चल रहा है। मार्केट थोड़ा सा साइडवेज बिहेव है, बट स्टिल मैं इस पोजीशन को लेके बैठा हुआ हूँ। क्यों पोजीशन को लेके बैठा हूँ? देखो यहाँ पर ये रेजिस्टेंस लेवल है, ठीक है। एक बार ट्राई हुआ ब्रेकआउट के लिए फेल, दूसरी बार ट्राई हुआ ब्रेकआउट के लिए फेल, ये तीसरी बार है। तीसरी बार यहाँ पर एक अच्छा ब्रेकआउट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं और एक बार ब्रेकआउट आ गया तो यहाँ पर आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट बनते हुए दिखेगा। अगर नहीं, यहाँ से भी रिजेक्ट करते हुए नीचे आ जाता है, जैसे कि ये लेफ्ट और ये हेड और ये राइट शोल्डर जैसा रिएक्ट करता है, then probability is very high, जो अपना लिमिट है पच्चीस से तीस हज़ार मैक्सिमम, वो हमारा लॉस हो जाएगा और we will accept that and we will exit that. ये आखिरी मौका है मार्केट के पास long straddle में हमको प्रॉफिट देने के लिए। अगर नहीं होता है तो फिर समझ जाइए कि अपना आज लॉस यहाँ से तय है। अगर वो ब्रेकआउट दे देता है तो हम इजीली यहाँ पर ये लेवल्स ये लेवल एक्सपेक्ट कर सकते हैं और आराम से फोर्टी टू फिफ्टी थाउजेंड के आसपास आप प्रॉफिट यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि वो वन साइड मोमेंटम आएगा, ठीक है। क्यों वन साइड मोमेंटम की बात कर रहा हूँ और फोर्टी टू फिफ्टी थाउजेंड की मैं कैसे बात कर रहा हूँ, क्योंकि देखो ये कॉल ऑप्शन डबल हो चुका है। ये प्रीमियम है अपना यहाँ पर कितना एक सौ छब्बीस रुपये, तो यहाँ पर जो अपने को लॉस करना था ये लॉस पूरा हो चुका है। अब इससे ज़्यादा कोई एक्सट्रीम लेवल्स का आप यहाँ पर लॉस नहीं देखोगे। मार्केट ऊपर जाएगा, इसको भागना है। देखो अब दिखा रहा हूँ मैं आपको यहाँ पर मार्केट, देखो ये कैंडल बनाया है इसने ऊपर का और आपको प्रॉफिट बढ़ते हुए दिखेगा। देखो ये ब्रेकआउट जैसे कैंडल बना रहा है और यहाँ पर आपको प्रॉफिट धीरे धीरे बढ़ते हुए दिखेगा। ये दिख रहा है आपको, देखिए फाइव थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड, मार्केट जैसा जैसा ऊपर जाएगा, क्योंकि अब जो पुट का जो प्रीमियम है वो ऑलरेडी इतना नीचे आ चुका है, उसमें हमने ऑलरेडी इतना लॉस कर दिया है कि दिन का लगभग लगभग लेवल कर दिया उसने पूरा, जितना उसको एक्चुअली जितना गिरना था और जितना लेट्स से टाइम वैल्यू वगैरह बोल सकते हो, तो लगभग उसका ऑलमोस्ट पूरा जूस खत्म हो चुका है। अब जो है कॉल ऑप्शन जो इन द मनी वाला अपने पास कॉल ऑप्शन पड़ा हुआ, मार्केट जैसा जैसा ऊपर जाएगा वैसा वो तेज़ी से ऊपर जाते रहेगा और आपको यहाँ पर प्रॉफिट बढ़ते हुए दिखेगा। तो लेट्स सी, मैं आपको अपडेट करता हूँ कहाँ मैं इसको एग्जिट करता हूँ। सिर्फ और सिर्फ दिक्कत ये है कि अगर वो यहाँ से रिजेक्ट करते हुए नीचे आता है तो we have to face the loss, that's it. Adjustments मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही है। जो थिंकिंग थी वो सब कुछ प्रॉपर है। प्रॉफिट अभी तक मिल जाना चाहिए, बट मार्केट का मोमेंटम स्लो है। साथ में bank Nifty, oh sorry Nifty, bank Nifty नहीं, निफ्टी की बात कर रहा हूँ मैं, निफ्टी है बहुत ही ज़्यादा फ्लैट हो चुका है, तो इसलिए हमको इतना ज़्यादा टाइम लग गया थोड़े पैसे कमाने के हिसाब से।
अगर निफ्टी थोड़ा ट्रेंडी हो जाता तो अभी तक हम लोग आराम से स्ट्रेट को पच्चीस तीस हज़ार कमा के निकल भी जाते, इतना ज़्यादा अपने को वेट करने का ज़रूरत भी नहीं पड़ता। सो अपडेट करता हूँ ट्रेडर्स, देखिए जैसे मार्केट ऊपर जा रहा है आपको प्रॉफिट बढ़ते हुए दिखेगा। क्यों? सिंपल रीज़न, पुट जो है इतना नीचे जाएगा नहीं, कॉल जो है वो वाइड ओपन है। जैसे जैसे मार्केट ऊपर जाएगा वैसे वैसे आपको यहाँ पर मेरा प्रॉफिट बढ़ते हुए दिखते जाएगा। देखिए ट्रेडर्स 29,000, 31,000, 32,000, 36,000, ये दिख रहा है आपको। जैसे जैसे मार्केट अपसाइड मोमेंटम करते जाएगा वैसे वैसे अपना प्रॉफिट यहाँ पर बढ़ते जाएगा। ऑलमोस्ट 32,000, ये एक अच्छे लेवल्स पे आ चुके हैं जहां पर मुझे प्रॉफिट बुक कर देना चाहिए। Let's wait for 35,000। 35,000 जैसे दिखेगा हम यहाँ पर बुक कर देंगे। मैं क्यों वेट कर रहा हूँ, लालच नहीं कर रहा हूँ मैं यहाँ पर traders. Try to understand this. यहाँ पर उसने ब्रेकआउट दिया हुआ है ये लेवल्स के ऊपर, थोड़ा सा रिट्रेसमेंट करते हुए मुझे लगता है कि एक और अच्छा मोमेंटम आ सकता है अल्टीमेटली, इसलिए हम लोग यहाँ पर वेट कर रहे हैं। ओके, 31,000 के आसपास आया हुआ है, 35 दिखा दे और हम लोग एग्जिट कर देंगे यहाँ पर। सो it is almost 1600, 3100, 2400 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। मार्केट यहाँ पर एक्सपेक्टेशन था कि वो एक और अच्छा मोमेंटम दिखा सकता है, बट यहाँ पर कहीं ना कहीं मार्केट एक साइडवेज रेंज के हिसाब से बिहेव कर रहा है। सब कुछ थिंकिंग प्रॉपर थी, बट जो एक्सपेक्टेशन था कि मुझे उतना मिलेगा उतना मिलेगा, बट ऐसा कुछ मिला नहीं। और यहाँ पर मुझे और एवरेज करने का भी मन नहीं कर रहा है ये लेवल्स के ऊपर, तो ज़्यादा ट्रेंडी भी नहीं मुझे यहाँ पर दिख रहा है। तो what I will do, इसको हम लोग यहाँ पर एग्जिट कर देते हैं। ऑलमोस्ट छोटा मोटा ही प्रॉफिट आज हमने इसको बुक किया हुआ है। LONG STRADDLE है और थोड़ा सा एक्सपायरी नियर बाय है। एक्सपेक्टेशन के हिसाब से मार्केट ने यहाँ पर बिहेव नहीं किया, ना ही मुझे एडजस्टमेंट करने का कुछ ज़्यादा मौका दिया। थोड़ा अपसाइड गया था यहाँ पर, ये लेवल्स के ऊपर ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास मेरा प्रॉफिट चल रहा था, बट रिट्रेसमेंट के बाद I thought कि वो थोड़ा और ऊपर की तरफ जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर सेलर्स काफ़ी ज़्यादा ट्रैप हो चुके हैं, इतना नीचे आ चुका है ये पुट ऑप्शन। बट वो मेरी थिंकिंग गलत थी, वहाँ से मार्केट ने कुछ ज़्यादा ही रिट्रेस कर दिया और अपना जो मेजर प्रॉफिट था वो हमसे वहाँ से वाइप आउट हो गया और हम लोग छोटे प्रॉफिट के ऊपर निकले। ठीक है, लेसन्स हैं, लर्न करना है, गलतियाँ होती है। अब ज़रूरी नहीं कि हर बार हम लोग चौका छक्का मार के ही आए मार्केट में, कभी-कभी मार्केट भी हमको आउट कर देता है और थिंकिंग को बोल्ड कर देता है, और वैसा ही हुआ आज मेरे साथ। एक्सपेक्टेशन था कि एक छोटा रिट्रेसमेंट के बाद वो एक अच्छा मोमेंटम दिखाएगा, बट I think यहाँ पर जिस हिसाब से मार्केट बिहेव कर रहा है थोड़ा सा वो ट्रैपी लग रहा है मुझे, इसलिए मैंने यहाँ पर इंस्टेड ऑफ बुकिंग लॉस मैंने ऑलमोस्ट कॉस्ट टू कॉस्ट ढाई हज़ार लगभग कॉस्ट टू कॉस्ट के आसपास ही मैंने इसको एग्जिट कर दिया है। ओके।
नेक्स्ट टाइम ट्रेड करेंगे फ्राइडे मंडे, बहुत टाइम है अपने पास ट्रेड करने के लिए long straddle पे। मोमेंटम वाला जिस दिन डे होगा उस दिन के अंदर आज एक्सपेक्टेशन था मेरा कि वो ऊपर की तरफ जाएगा और वो गया, बट एक्सपेक्टेड जो मेरा रिटर्न्स का एक्सपेक्टेशन था कि हाँ वो लेवल्स के हिसाब से वैसा बिहेव करने के हिसाब से मुझे यहाँ पर नहीं दिखा, इसलिए मुझे यहाँ पर एग्जिट करना पड़ा और मैंने इसको एग्जिट कर दिया। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर देना। Thanks for watching, will see you in the next video.